नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। मां दुर्गे के छठवें स्वरूप मां कात्यायनी देवी की पूजा विधि हम आपको एक दिन पहले बता रहे हैं ताकि पूजा में आपसे कोई गलती ना हो। पूजा की जो सबसे आसान विधि है वही विधि मैं आपको बताऊंगा ताकि किसी पंडित की आवश्यकता आपको न पड़े। आप खुद ही मां कात्यायनी देवी की पूजा घर में बैठे कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले हम चर्चा करते हैं क्या है मां कात्यायनी देवी का जो स्वरूप है उसका क्या है विशेष महत्व। नवदुर्गा के छठवें स्वरूप में मां कात्यायनी की पूजा की जाती है। मां कात्यायनी की जन्म कात्यायन ऋषि के घर हुआ था, अतः इनको कात्यायनी भी कहा जाता है। इनकी चार भुजाएं भक्तों को वरदान देती है। इनका एक हाथ अभय मुद्रा में है, दूसरा हाथ वरद मुद्रा में है तथा अन्य हाथों में तलवार तथा कमल के फूल हैं। देवी कात्यायनी की पूजा अर्चना से सभी संकटों का नाश होता है। अब हम आपको बताते हैं कि मां कात्यायनी का क्या है खास मंत्र, लेकिन उसके पहले भय और शक्ति प्राप्ति के लिए क्या खास उपाय कर सकते हैं नवरात्रि के इस दिन, ताकि आपके ज़िंदगी में अगर कोई भय है, अगर आप शक्ति की प्राप्ति चाहते हैं तो इनकी प्राप्ति आपको मिलेगी। देवी के सामने रात के समय घी का एक मुखी दीपक जलाएं। नौ अक्षरों वाला नवार्ण मंत्र एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे का रुद्राक्ष की माला से कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। निश्चित रूप से आपका भय का नाश होगा और शक्ति की प्राप्ति होगी। हम आपको बता दें कि नवार्ण मंत्र में दुर्गा की नौ शक्तियां समाहित होती है। नौ अक्षरों वाला इस नवार्ण मंत्र के एक एक अक्षर का संबंध दुर्गा के एक एक शक्ति से है और उस एक एक शक्ति का संबंध एक एक ग्रह से है। इसलिए इनकी जाप करने से आपका नवग्रह भी आपके नियंत्रण में हो जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि मां कात्यायनी का क्या है खास मंत्र। देखिए, मां कात्यायनी की जो पूजा की शुरुआत होती है वो देवी स्तुति से की जाती है। देवी स्तुति है या देवी सर्वभूतेषु मां कात्यायनी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसके बाद मां का जो खास बीज मंत्र है क्लीं श्रीं त्रिनेत्राय नमः, इसका भी आपको कम से कम एक सौ आठ बार जप करना है। इसके साथ साथ माँ के जो महामंत्र है ओम ह्रीं श्रीं कात्यायनी दुर्गाय नमः, इसका भी आपको एक सौ आठ बार जप करना है, तब जाकर आपकी पूजा संपन्न होगी। अब हम आपको बताते हैं इस दिन कैसे आप एक खास उपाय करके अपने शीघ्र विवाह की योग को आप आमंत्रित कर सकते हैं। यानी अगर आपको विवाह में कोई समस्या है तो शीघ्र विवाह के लिए आप क्या कर सकते हैं।
गोधुली बेला में पीले वस्त्र पहने। गोधुली बेला का मतलब होता है सूर्यास्त के 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का समय। इस बेला में आपको पीले वस्त्र धारण कर लेना है। माँ के समक्ष दीपक जलाएं और उन्हें पीले फूल अर्पित करें। इसके बाद तीन गांठ हल्दी की भी अर्पित करें। माँ कात्यायनी के जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ, इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। निश्चित रूप से आपकी जो शीघ्र विवाह की योग है वो बन जाएगा। मंत्र है कात्यायनी महामाये महायोगिनधीश्वरी नंद गोपसुतम देवी पति में कुरु ते नमः। मंत्र के जाप के बाद हल्दी की गांठ जो आपने देवी को अर्पित किया था उसको आप अपने पास रख लें, निश्चित रूप से शादी के योग बन जाएंगे। अब हम आपको बताते हैं कि माँ कात्यायनी की क्या है खास पूजा विधि। देखिए, माँ कात्यायनी की समान पूजा विधि में गोधूली बेला के समय पीले अथवा लाल वस्त्र धारण करके इनकी पूजा करनी चाहिए। इनको पीले फूल, पीला नैवेद्य अर्पित करें और देवी को शहद अर्पित करना विशेष शुभ होता है। माँ को सुगंधित पुष्प अर्पित करने से शीघ्र विवाह के योग बनेंगे, साथ ही प्रेम संबंधित सारे बाधाएं भी आपके दूर होंगी। इसके बाद माँ के समक्ष आपको जो मंत्र मैंने आपको बताया है, इस मंत्र का भी आपको जप करना है। अब हम चर्चा करते हैं कि देवी कात्यायनी की पूजा करने से क्या आपको फल मिलता है, क्या लाभ मिलता है। विवाह संबंधित मामलों के लिए इनकी पूजा अचूक होती है। योग्य और मनचाहा पति की प्राप्ति के लिए भी इनकी पूजा करनी चाहिए। कन्याओं के शीघ्र विवाह के लिए इनकी पूजा अद्भुत मानी जाती है और वैवाहिक जीवन के लिए भी इनकी पूजा फलदायी होती है। अगर आपका वैवाहिक जीवन सही नहीं चल रहा है तो इनकी पूजा करने से आपको इसका फायदा मिलेगा। अगर कुंडली में विवाह के योग चिन्ह है तो भी विवाह हो जाता है इनकी पूजा करने से, ये बात आज आप समझ लीजिए। इसके साथ साथ इनका संबंध किस ग्रह से होता है? देखिए, महिलाओं के विवाह से संबंध होने के कारण इनका संबंध बृहस्पति ग्रह से होता है और दाम्पत्य जीवन से संबंध होने के कारण इनका आंशिक संबंध शुक्र ग्रह से भी होता है। तो माँ कात्यायनी की पूजा करने से आपके बृहस्पति और शुक्र दोनों ग्रह मजबूत हो जाएंगे। इसके साथ साथ अगर आपको शादी में आ रही देरी हो रही है या आपके रिश्ते टूट जा रहे हैं तो इनकी पूजा करने से आपको लाभ मिलेगा। इसके साथ साथ अगर पति पत्नी के रिश्ते अच्छे नहीं हैं, रिलेशनशिप अच्छे नहीं है, मनचाहा वर या वधू की प्राप्ति चाहते हैं, प्यार या रिश्ते में परेशानी हो रही है तो भी इनकी पूजा फलदायी होता है। इसके साथ साथ तंत्र साधना में इनकी पूजा करने से जो आपकी आज्ञा चक्र है, थर्ड आई है, इनका भी आप नियंत्रण में इनको कर सकते हैं, यानी आप अपने थर्ड आई को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं।
आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी माँ कात्यायनी का पूजा करके उनके जीवन में अगर भय है या शक्ति की प्राप्ति चाहते हैं या शादी में कोई विलंब हो रहा है तो इनकी पूजा करके इन समस्याओं का समाधान वो पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।